हेलो बच्चों, welcome in my youtube channel. आज के वीडियो में आपका स्वागत है। आज की कक्षा में हम देखेंगे जो कक्षा 4 गणित की किताब है अंक जगत या गिनतारा, उसकी कार्य पुस्तिका है आपकी, उसका पाठ 6। पाठ का नाम है भाग। तो इस पाठ के लिए कार्य पुस्तिका में हम भरेंगे और भाग करना सीखेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो में लास्ट तक, वीडियो को पूरा देखें और सही से समझें। तो करते हैं प्रारंभ। देखते हैं सर्वप्रथम हम यहाँ डेट डाल देंगे, जिस डेट के लिए हम कार्य करेंगे, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, क्या कह रहे हैं, समझो और भाग करो। उससे पहले हम ये थोड़े निर्देश पढ़ लेते हैं। ये देखो, ये कह रहे हैं भाग की क्रिया हमेशा भाज्य के बाईं ओर के पहले अंक से शुरू होती है। जैसे मान लीजिए कोई संख्या से हम भाग दे रहे हैं, ठीक है, ये छः हैं लिखे हुए आपके, ये हैं छः सौ सात। ये कह रहे हैं कि भाग की क्रिया हमेशा भाज्य के, ये हमारी जो बीच की संख्या कहलाती है, ये वाली जिसमें हम भाग करते हैं, ठीक है, ये हमारी भाज्य कहलाती है। जिससे हम भाग दे रहे हैं वो भाजक कहलाती है। जो आंसर आता है उसको भागफल कहते हैं, जो नीचे बचता है वो शेषफल कहलाता है। तो हम छः से जब भाग देंगे तो इस वाली क्रिया संख्या हम देंगे, पहली संख्या देखते हैं, भाज्य की पहली संख्या हम देखेंगे। यदि भाजक से ये संख्या बराबर है या अधिक है तो हम केवल इसी में भाग दे देंगे छः में, ठीक है, पहली संख्या में ही। यदि ये भाजक जो संख्या है जिससे हम भाग दे रहे हैं इस भाज्य की पहली संख्या में, तो ये कम है इससे, तो हम नेक्स्ट अंक ले लेते हैं, ठीक है, दो अंक ले लेंगे यहाँ के, आगे बढ़ जाएंगे। लेकिन इसमें क्या है, इस सवाल में आप देख रहे हैं कि छः से भाग देने पर छः से सात को ये हमारा जो छः है वो ए, सही है, बराबर है, तो हम एक बार चला जाएगा, ठीक है, छः एकम छः, छः में छः जाएगा, कुछ नहीं बचेगा। अब यहाँ हमारा शून्य उतारेंगे हम पहले राउंड में, तो अब छः से शून्य में भाग जाएगा नहीं, तो क्या करेंगे, नेक्स्ट संख्या उतारने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ शून्य बढ़ा लेंगे, तो ये हम सात उतार लेते हैं। लगातार दो संख्या हम नहीं उतार सकते, एक उतारने के बाद यदि भाज भाजक संख्या से वो संख्या कम है, नेक्स्ट संख्या उतारने के लिए हमें यहाँ शून्य बढ़ाना पड़ता है। फिर हम अभी हमारा सात उतार लिया हमने, अब छः से हम सात में भाग दे सकते हैं, तो छः एकम छः चला जाएगा, यहाँ एक हमारा जो है शेष बच जाएगा। ये प्रक्रिया होती है। अब आप पढ़ सकते हैं यहाँ कि जब भाजक की संख्या भाज्य की संख्या से बड़ी हो तो भाज्य की दाईं ओर की अगली संख्या को लेकर भाग करते हैं। नेक्स्ट पढ़ लेते हैं, भाज्य का कोई अंक नीचे उतारने पर यदि भाग नहीं जाता है तो शून्य बार ले जाकर भाग करते हैं। इस तरह से ये सवाल हम हल करेंगे। अभी देख लेते हैं आपके ये दो सवाल आपको दिखाई पड़ रहे हैं हल किए हुए। यहाँ सात से भाग देने हैं नौ सौ कितने को, बयासी के लिए, ठीक है। तो सात से भाग दिया हमने, पहले हमने कहा था नौ में भाग देंगे, नौ हमारी संख्या कैसी है, सात से अधिक है, तो सात एकम सात चला जाएगा, ठीक है, सात एकम सात, यहाँ बचेगा आपका दो, उतार लेंगे आठ, ये हो जाएगा हमारा अट्ठाईस, तो सात चौक अट्ठाईस हो जाएगा। फिर अट्ठाईस में से अट्ठाईस जो है ये ये हमारा क्या बचेगा, कुछ नहीं बचेगा, हम ये दो यहाँ उतार लेंगे, तो दो में भाग जाएगा नहीं, नहीं यहाँ पर हम क्या करेंगे, शून्य बढ़ा देंगे, ठीक है, यहाँ शून्य बढ़ा देंगे तो यहाँ शून्य बढ़ा देंगे। इस तरह से ये सवाल कर सकते हैं, सात दूनी चौदह कर सकते हैं, या फिर इसको शेषफल दो दिखा सकते हैं। ये इस तरह से हम सवाल ये हल कर लेंगे। इसी प्रकार आठ का सवाल देख लेते हैं। आठ से भाग देंगे कितने में, बाईस में, क्योंकि दो में बारह जाएगा नहीं इस वाले दो में, तो हम बाईस में भाग देंगे तो आठ दूनी सोलह हो जाएगा, बाईस में सोलह जाएगा, छः बची आएगा। अब शून्य उतार लेंगे, साठ हो जाएगा, तो आठ सत्ते छप्पन और यहाँ साठ में छप्पन जाएगा, चार बचेगा। अब यहाँ आठ उतार लेंगे, अड़तालीस हो जाएगा, तो आठ छंग अड़तालीस हो जाएगा, अर्थात यहाँ पर शेष आपका कुछ भी नहीं बचेगा। इस तरह से हल कर लेंगे। अब सवाल देखेंगे इसके नेक्स्ट पेज पे देखते हैं क्या है प्रक्रिया, ये बात देख लेंगे। ये कह रहे हैं कि समझो, हल करो और खाली स्थान हमें भरने हैं, ये नोट कर लेंगे, ठीक है। भागफल बराबर क्या होता है, भाज्य गुणा भाज्य, भागफल बराबर क्या होता है, भाजक से हम भाग देते हैं भाज्य में, ठीक है। जिस संख्या से हम भाग देते हैं वो हमारी भाजक कहलाती है, और जिस संख्या में हम भाग दे रहे हैं वो हमारा भाज्य कहलाता है। ये नोट कर लेंगे। ये मान लीजिए ये हमारा पंद्रह, इसमें क्या है, पंद्रह से हमने चौंसठ भाग दी तो ये पंद्रह हमारा जो है भाजक हो गया और चौंसठ हमारी भाज्य संख्या हो गई, और ये हमारा भागफल हो गया चार, पंद्रह चौका साठ होता है और ये हमारा शेषफल हो जाता है। तो इस तरह से ये हम नोट कर लेंगे। इसी प्रकार ये पूछ रहे हैं यहाँ पे कैसे हमें भरना है, फिल करना है, ठीक है। यहाँ भाज 101 हो जाएगा, भाजक 11 से हम 101 में भाग देंगे तो हमारा भागफल कितना आएगा, ग्यारह ने निन्यानवे और दो हमारा शेष बच जाएगा। तो यहाँ पर जो भाज्य है वो 101 हम भर देंगे। इसी प्रकार हम ये देखेंगे, ये कह रहे हैं कि ये हमारा जो भाजक है 103 में हम भाग देंगे, 10 बार चला जाएगा, ठीक है, तो यहाँ तीन बचेगा तो हम यहाँ 10 भर देंगे। इसी प्रकार ये हमारी भाजक है और ये हमारी भाज्य संख्या है, तो 9 से हम भाग देंगे तो नौ नेम इक्यासी हो जाएगा, नौ नेम इक्यासी और हासिल जो बचेगा आपका वो छः बच जाएगा भाग शेषफल, तो ये शेषफल बच जाएगा, ये भागफल आ जाएगा। इसी प्रकार नेक्स्ट सवाल देखते हैं। ये देख रहे हो, ये हमारी जो भाज्य संख्या जिसमें हमें भाग देने एक सौ पाँच है और भाजक ये है जिसमें हमें भाग, जिससे हमें भाग देना है, ठीक है। ग्यारह से हम एक सौ पाँच में भाग देंगे तो ग्यारह नियम निन्यानवे हो जाएगा, ठीक है, एक सौ पाँच है तो एक सौ पाँच में से जब निन्यानवे जाएगा तो आपका छः जो है शेषफल बच जाएगा। इसी प्रकार अब आगे देख लेते हैं, ये कह रहे हैं कि यहाँ हमें कितना फिल करना है कि तेरह से भाग दें तो सात बार चले जाए और पाँच शेष बच जाए, तो हम क्या करेंगे तेरह और सात ही गुणा कर लेंगे, ठीक है। तेरह सत्ते कितने होता है इक्यानवे और पाँच उसमें जोड़ देंगे, प्लस कर देंगे, तो तेरह सत्ते इक्यानवे पाँच कितना हो जाएगा छियानवे, तो हम छियानवे यहाँ पर फिल कर देंगे। इसी प्रकार चौदह और नौ की गुणा करेंगे, ठीक है, चौदह और नौ की गुणा करेंगे, चौदह नेमा होता है एक सौ छब्बीस, और उसमें आठ जो प्लस कर देंगे, ठीक है, ये आठ प्लस कर देंगे, एक सौ छब्बीस आठ कितना हो जाएगा, एक सौ चौंतीस हम यहाँ पर फिल कर देंगे। इस तरह से हम ये कर लेंगे। अब देखते हैं इसका नेक्स्ट पेज पे क्या कह रहे हैं। ये कह रहे हैं कि खा समझो खाली स्थान भरो। पढ़ लेते हैं, किसी संख्या में एक से भाग देने पर भागफल वही संख्या प्राप्त होती है। किसी भी संख्या में हम एक से भाग दें, मान लीजिए बीस में हम एक से भाग दें तो बीस ही आंसर आएगा, ठीक है। तो अब कह रहे हैं कि शून्य में किसी संख्या से भाग देने पर शून्य ही प्राप्त होता है, किसी संख्या से, ठीक है। सिक्स बीस से हमारे शून्य भाग देंगे तो शून्य ही आंसर आएगा, ठीक है। इसी प्रकार नेक्स्ट पढ़ लेते हैं कि किसी संख्या में उसी संख्या से भाग देने पर भाग पर हमेशा क्या रहता है, एक ही होता है। अब यहाँ देख लेते हैं भाग वाले सवाल। ये एक से नौ में भाग दिया है तो एक में नौ हो जाएगा आंसर। एक से सत्ताईस में भाग देंगे तो एक सत्ते एक एक सत्ताईस में सत्ताईस भाग हो जाएगा। अब एक से भाग देंगे दो सौ तैंतीस में तो दो सौ तैंतीस ही आंसर आएगा। एक से भाग देंगे चार हज़ार पाँच छियासठ में तो आंसर सेम आएगा, ठीक है, वही संख्या आंसर आएगी। अब ये देख रहे हो शून्य में किसी संख्या से हम भाग देते हैं तो आपका आंसर क्या आता है, शून्य ही आता है। ये देख रहे हो ये सब शून्य ही आंसर आएगा। किसी भी संख्या से हम शून्य में भाग देंगे तो शून्य ही आंसर आएगा। अब मान लीजिए एक संख्या से सेम संख्या हम भाग देने, मान छः से भाग छः में देंगे तो छः कम छः आ जाएगा, ठीक है, तो आंसर इसका एक आ जाएगा। इसी प्रकार उनतालीस से भाग देंगे उनतालीस में एक आ जाएगा, और छः सौ सतानवे से भाग देंगे छः सौ सतानवे में तो एक आएगा। चार हज़ार तीन सौ तिरासी में भाग देंगे चार हज़ार तीन सौ तिरासी तो एक आ जाएगा। इस तरह से ये हल कर लेंगे। अब देखते हैं इसका नेक्स्ट पेज क्या कह रहा है। ये कह रहे हैं देखो समझो और भाग करो। यहाँ पढ़ लेते हैं, किसी संख्या में दस से भाग देने पर भाज्य संख्या के इकाई का अंक शेषफल होता है और शेष अंकों से बनी संख्या भागफल कहलाती है। बहुत ही अच्छी ट्रिक है ये। मान लीजिए छः सौ सैंतालीस में हमें भाग देने हैं दस से, ठीक है, तो आंसर हम क्या लिख देंगे इसका, चौंसठ दशमलव सात लिख सकते हैं भागफल। ये चौंसठ पूरे बार चले जाएंगे और सात आपका शेषफल बच जाएगा। इस तरह से हम ये सवाल कर सकते हैं। अब मान लीजिए सात सौ दस में भाग देंगे दस से तो इकहत्तर तो हमारा पूरा बार चला गया, ये शून्य जो है शेष इकाई का अंक शून्य शेषफल बच गया। इसी प्रकार आठ हज़ार तीन सौ सतानवे है, दस से भाग देंगे तो ये आठ सौ उनतालीस और ये इकाई का अंक सात है, ये आपका शेषफल बच जाएगा। या फिर ये लिख सकते हैं eight three nine point seven, इस तरह से भी आंसर हम लिख सकते हैं। इसी प्रकार यहाँ देख लेंगे, ये आपका बारह हज़ार पाँच सौ चौवन है, तो बारह हज़ार पाँच सौ चौवन के लिए क्या करेंगे, एक हज़ार दो सौ पचपन, ठीक है, ये आपका आंसर आ जाएगा और चार शेषफल बच जाएगा। इस तरह से इसी प्रकार सौ की प्रक्रिया होती है, किसी संख्या में सौ से भाग देने पर भाग संख्या के इकाई और दहाई के अंक से बनी संख्या शेषफल होती है तथा अन्य सभी अंकों से बनी संख्या भागफल कहलाती है। मान लीजिए किसी में संख्या में सौ से भाग दिया हमने, आठ हज़ार दो सौ सात में भाग देंगे तो ये किसका इकाई और दहाई का अंक हम शेषफल में लिख देंगे, ठीक है, और जो शेष रह जाएगा उसको वो आंसर भागफल आ जाएगा। इसी प्रकार यहाँ करेंगे छिहत्तर और उनसठ है तो छिहत्तर हमारा जो है भागफल हो जाएगा और ये इकाई और दहाई का अंक है नौ और पाँच, ये हमारा शेषफल कहलाएगा। या इसका हम आंसर ऐसे लिख सकते हैं छिहत्तर दशमलव पाँच नौ। इस तरह से ये सवाल हम हल कर लेंगे। इसी प्रकार हज़ार की प्रक्रिया होती है, ठीक है, तो हज़ार इकाई ढाई सैकड़ा तक चला जाएगा, ठीक है, ये कर लेंगे। इकाई ढाई सैकड़ा का मतलब होता है मान लो चौरानवे एक सौ छप्पन है ये, तो चौरानवे तो हमारा ये आ जाएगा भागफल और तीन इकाई ढाई सैकड़ा तक जो है शेषफल में चला जाएगा, या फिर आंसर चौरानवे दशमलव एक पाँच छः भी हो जाएगा। इस तरह से ये सवाल हम हल कर लेंगे। अब देखते हैं इसका नेक्स्ट पेज क्या कह रहा है। कह रहा है कि हल करो। सामान्यतः भाग के वार्षिक प्रश्नों में दो या दो से अधिक वस्तुओं का मान दिया होता है और एक वस्तु का मान पूछा जाता है, ठीक है, पढ़ लेंगे। पंद्रह पैकेट में 225 पेंसिल आती हैं तो एक पैकेट में कितनी पेंसिल आएंगी? इसके लिए क्या करेंगे, पंद्रह पैकेट में पेंसिल आती हैं कितनी, 225। अब एक पैकेट में पेंसिल कितनी आएंगी, तो हम क्या करेंगे, पंद्रह से भाग दे देंगे 225 के लिए, ठीक है, तो जो पंद्रह जगह 225 आपका डिवाइड हो जाएगा, तो पंद्रह से भाग देंगे 225 के लिए तो पंद्रह बार जाएगा, ठीक है, पहले पंद्रह एकम पंद्रह हो जाएगा, बाईस में पंद्रह सात बचेगा, उतारेंगे पाँच हो जाएगा पिचहत्तर आपका, तो पंद्रह पिना पिचहत्तर, ये आपका शून्य शून्य, तो उत्तर जो आएगा आपका वो पंद्रह पेंसिल आ जाएगा एक उसमें। इसी प्रकार ये सवाल देख लेते हैं, छः पंक्तियों में तीन सौ साठ पेड़ लगे हैं, यदि हर पंक्ति में पेड़ों की संख्या समान हो तो एक पंक्ति में कितने पेड़ लगेंगे? तो क्या करेंगे, छः पंक्तियों में लगे पेड़ कितने हैं, तीन सौ साठ, ठीक है, और एक पंक्ति में कितने पेड़ लगेंगे, हम छः से भाग देंगे तीन सौ साठ के लिए, छः से भाग देंगे छः छंग छत्तीस हो जाएगा, और यहाँ शून्य बचेगा शून्य लिख देंगे, साठ पेड़ जो है इसका आंसर आ जाएगा। इसी प्रकार सवाल नंबर नेक्स्ट देख लेते हैं। तीन सौ चालीस रुपये में बीस पुस्तकें खरीदी गई हैं, एक पुस्तक का दाम ज्ञात करो, तो बीस पुस्तकों का मूल्य कितना है, तीन सौ चालीस, एक पुस्तक का मूल्य कितना होगा, तीन सौ चालीस के लिए हम बीस से भाग दे देंगे, बीस से भाग देंगे तीन सौ चालीस के लिए तो हम चौंतीस में भाग देंगे पहले, ठीक है, चौंतीस में जो भाज्य संख्या है उसके चौंतीस, तो बीस एकम बीस हो जाएगा, यहाँ से बचेगा चौदह आपका, उतारेंगे शून्य तो एक सौ चालीस हो जाएगा, तो बीस सत्ते होता है एक सौ चालीस, कुल मिला के जो आपका आंसर आएगा वो सत्रह, ठीक है। तीन सौ चालीस रुपये में बीस पुस्तक खरीदी जाती हैं और एक पुस्तक का जो दाम हो जाएगा वो सत्रह रुपये हो जाएगा।